ऑल राइट गाइज, तो फर्स्ट ऑफ ऑल दोस्तों वीडियो काफ़ी लेट आ रही है, उसके लिए मैं माफ़ी चाहता हूँ बिकॉज मैं जॉब के साथ साथ मेरे पैशन को फॉलो कर रहा हूँ। सो आई होप आप लोग आ, समझ रहे होंगे इस चीज़ को, और जो लोग नए वो लोग पूरी वीडियो देखने के बाद सब्सक्राइब करना, ओके। तो चलिए स्टार्ट करते हैं हमारी वीडियो। और सबसे पहला अपडेट आता है दोस्तों, एक बहुत ही नया एथलीट है बट बहुत ही दमदार एंड पोटेंशियल वाला एथलीट है जिनका नाम है ओबेन रॉक्समैन। इनकी फिजिक मैंने देखी रिसेंटली instagram पे, और ये फिजिक देख के मुझे पता ही नहीं चला कि ये टू ट्वेल्व के बॉडी बिल्डर होंगे। मुझे तो ऐसा लगता था कि उनका वेट भारी भरकम होगा, बट हाइट छोटे होने के कारण उन्होंने बहुत ज़्यादा मसल मास एड ऑन करा है फिजिक पे, और उनका वेट फिर भी टू ट्वेल्व के अंदर है, ये एक खास बात है। और 2023 में उनको प्रो कार्ड मिला था और 2024 में अभी वो ओलंपिया में जाने का स्ट्रगल करेंगे। और फर्स्ट ऑफ ऑल उनकी फिजिक देख के मुझे एक खुशी ये मिली कि उन्होंने अपने वेस्ट को कंट्रोल करा है। जब वैक्यूम हिट कर रहे हैं, लैट्स टू वैक्यूम का रेशो उनका बिल्कुल डेरिक लंसफोर्ड से मैच होता है। हालांकि डेरिक का टोर्सो इनसे भी थोड़ा लंबा है, बट फिर भी अपर बॉडी काफ़ी अच्छी लगती है। लोअर बॉडी में तो मास बहुत ही ज़्यादा एड ऑन है, बट कंडीशन अभी तक उतनी अच्छी नहीं ला पाए। श्रेडेड टू बोन वाली एक ओलंपियन जो एथलीट रिप्रेजेंट करते हैं ओलंपिया को, उस जैसे फिजिक उन्होंने अभी तक नहीं लाई। बट डेफिनेटली मुझे तो इनमें पोटेंशियल दिखा और इसलिए मैं अपडेट कवर कर रहा हूँ। तो ये नई फिजिक, नया बॉडी बिल्डर देख के, इनका पोटेंशियल देख के आपको क्या लगता है, आप comment सेक्शन में ज़रूर बताना। सेकंड अपडेट लाते हैं दोस्तों Hadi choopan की तरफ से। और 2024 में जो सबसे ज़्यादा पसंद एथलीट, सबसे ज़्यादा डिस्कशन में जो चल रहे हैं, उनका नाम है Hadi choopan. बिकॉज उन्होंने अनाउंस किया कि वो Arnold क्लासिक खेलने वाले हैं, और जो उनको हार मिली थी ओलंपिया में उसके पीछे का रीज़न था, वन ऑफ द रीज़न था कि उनकी बैक, उनका रियर वाली physique Derek Lunsford overall dominate कर रहे थे बैक से उनको। तो उन्होंने अपने बैक वाले इशू को इतना सीरियसली लिया है, इतना सीरियसली बैक को ट्रेन करे, कंसिस्टेंटली ट्रेन करे, और डेफिनेटली उनके लैट्स में इंप्रूवमेंट दिख रही है अभी इस उम्र में। तो मुझे लगता है बंदे में पोटेंशियल और भी ज़्यादा बचा हुआ है और और ज़्यादा अच्छा वो bodybuilding में कर सकते हैं। डेफिनेटली ग्लूट्स, हैमस्ट्रिंग में अगर थोड़ा भी मसल मास एड ऑन होता है और जितनी कंप्लीट उनकी बैक हो सकती है अगर वो करते हैं, देन गाइज मुझे लगता है इस साल रिजल्ट चेंज हो सकते हैं, जिसका प्रेफरेंस बदलने में ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा, बिकॉज वही प्रेफरेंस उनका एक साल में बदला था डेरिक की तरफ और फिर से रेफरेंस हार्डी की तरफ बदल सकता है, बिकॉज वैस्कुलरिटी, ग्रेनी लुक और सारी चीज़ें तो Hadi choopan के पास ज़्यादा है। जस्ट उनकी रियर फिजिक उतनी अच्छी नहीं थी, but let's see Hadi choopan ने तो बहुत ज़्यादा सीरियसली लिया है ये प्रेप, और ओवरऑल उन्होंने हार को जिस तरह से रिस्पॉन्ड करा है, एक चैंपियन मेंटालिटी से रिस्पॉन्ड करा है। सो Hadi choopan के बारे में आप क्या कहना चाहते हो? आपको लगता है वो Arnold क्लासिक जीतेंगे? आपको जो भी लगता है आप comment सेक्शन में लिख देना। अगला अपडेट आता है अली बिलाल के तरफ से, और यही वो एथलीट है जिन्होंने 2022-2023 ओवरऑल डोमिनेट करा था और इंडियन bodybuilding में उनका काफ़ी ज़्यादा नाम हुआ था, बिकॉज इंडिया से बहुत ज़्यादा लोग उनको प्यार करते हैं। बट अब कहीं ना कहीं वो गायब से ही थे, और इस साल मुझे लगता है कि उन्होंने जान लिया है बॉडी को जितना रेस्ट देंगे, जितनी कम शोज़ खेलेंगे, उतना ओलंपिया में अच्छा पैकेज वो ला सकते हैं। आई थिंक कि ये उनका माइंडसेट हुआ होगा अभी इतने ज़्यादा शोज़ खेलने के बाद, और इस साल कौन सा शो खेलते हैं वो देखने लायक होगा। Arnold क्लासिक यूके में तो आएंगे ऐसा मुझे लगता है, और वो शो खेलने के बाद अगर उनको जीत मिलती है देन मुझे लगता है सीधा उनको आना चाहिए ओलंपिया में, और वही फिजिक को अपने मेंटेन करते हुए ज़्यादा इंप्रूवमेंट वो करेंगे नहीं, सो, यही फिजिक अपडेट थी फिलहाल अली बिलाल के बारे में। तो आप क्या कहना चाहते हो आप comment सेक्शन में रख देना। अगले अपडेट में मैं बात करने वाला हूँ Nick Walker की। दोस्तों मुझे ऐसा क्यों लगता है कि Nick Walker डायरेक्टली आके Arnold में कम्पीट करेंगे? डेफिनेटली ज़्यादा बवाल वो नहीं करेंगे बिकॉज उनको पता है कुछ ना कुछ दिक्कत उनके साथ हो जाती है और इतने ज़्यादा कंडीशन वो क्यों रह रहे हैं। उन्होंने कहा था कि इस टाइम मैं ज़्यादा सरप्लस में नहीं रहूँगा। येस गाइज डेफिनेटली उनको ज़्यादा इंप्रूवमेंट की ज़रूरत भी नहीं थी वैसे, बट फिर भी इतने श्रेडेड क्यों वो रह रहे हैं? बिकॉज जैसे जैसे Arnold क्लासिक नज़दीक आ रहा है उनके वेंस सबसे ज़्यादा पॉपअप होने लगी है बाकी सारे एथलीट से। सो हो सकता है कि वो Arnold क्लासिक टारगेट करे या फिर उसके बाद होने वाला कोई भी और शो टारगेट करे, बट मुझे लगता है अगर उनको क्वालिफिकेशन चाहिए देन उनको कोई बड़ा शो खेल के क्वालिफिकेशन लेनी होगी। Arnold क्लासिक में वैसे वो कम्पीट भी करते हैं बट हैमस्ट्रिंग अभी तक वो हंड्रेड परसेंट ट्रेन नहीं कर रहे, इसलिए वो कम्पीट नहीं करना चाहते। बट लेट्स सी गाइज, मुझे तो स्ट्रॉन्ग गट फीलिंग आ रही है कि वो कम्पीट करेंगे। तो इन अपडेट के रेस में Samson Dauda भी कहीं पीछे नहीं रहने वाले, वो भी आए अपना एक भालू वाला अपडेट लेके, एक मॉन्स्टर वाला अपडेट लेके, और काफ़ी ज़्यादा पीड़ लग रहे वो भी। और दोस्तों Samson Dauda के ऐसे एथलीट है जिनको मैं 2022 से कंटिन्यूसली कम्पीट करते हुए देख रहा हूँ, 2021 से ही आप कह लो। बट गाइज मुझे लगता है कि जब एथलीट कोई इतना कंटिन्यूसली प्रेप करता है, आप सभी को पता है बॉडी हेल्थ पैरामीटर्स होते हैं, ब्लड टेस्ट उनको करनी होती है, और ऐसा हो ही नहीं सकता कि दो ढाई साल तक वो कितना भी ज़्यादा प्रिकॉशंस ले कोई ना कोई चीज़ ऊपर नीचे जाएगी, फिर भी वो शोज टारगेट कर रहे हैं। तो येस गाइज वो अभी रेनिंग Arnold क्लासिक चैंपियन है तो उनको कम्पीट करना ही चाहिए, वो तो बनता ही था। बट Arnold क्लासिक खेलने के बाद मुझे लगता है अच्छा खासा रेस्ट वो अगर बॉडी को देंगे देन बॉडी अच्छी तरीके से रिस्पॉन्ड भी करेगी, और जो एक रेस्ट हर एक बॉडी को चाहिए होता है रादर देन बॉडी बिल्डर्स जो नॉर्मल लोग होते हैं उनको भी चाहिए होता है, तो रेस्ट मिलना बहुत काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी है। बट फिजिक में फिर भी चेंजेस देख रहे हैं, हर एक शो के बाद उनके फिजिक में चेंजेस आते हैं, और इस टाइम में वो चेंज देख रहा हूँ गाइज, Samson Dauda कभी इतने ज़्यादा फुल नहीं हुआ करते थे और अभी उनकी स्किन ओवरऑल फटने लगी, मतलब स्टेज पे वो थोड़े वैस्कुलर लगने लगे। सो लेट्स सी अभी ओलंपिया में, अभी Arnold क्लासिक में अगर वो और ऑल अच्छी स्किन क्वालिटी शो करती है, फिजिकल क्वालिटी अच्छी शो करते हैं, देन ये उनके लिए देन ये उनके लिए बेनिफिट भी हो सकता है फ्यूचर में, और क्या पता ओलंपिया का टाइटल ले जाए। सो सैमसन के बारे में आपको क्या लगता है, let me know in the comment section. तो अगले अपडेट में बात करते हैं fifth time classic Olympia champion Chris Bumstead. So guys Chris Bumstead अभी ब्राज़ील की टूर करके आए और उन्होंने फिजिक अपडेट दी अपनी, बिल्कुल लीन फिजिक लीन रहे थे गाइज वो ओलंपिया के तीन चार महीने बाद, और उसके बाद फिर से वो थोड़ा सा गेन करते अच्छी क्वालिटी मसल्स और उसके बाद कटिंग करते, यही उनका प्रोसीजर रहता है हर साल का। बट गाइज कहीं ना कहीं इस साल रेमोन डिनो उनके साथ काफ़ी क्लोज आए थे और कहीं ना कहीं इस चीज़ का डर उनको भी होगा। डर से ज़्यादा मैं तो कहता हूँ ये मोटिवेशन उनको मिली होगी और इस साल उनको पुश करने के लिए एक रीज़न मिला होगा। और फिर से हम उन दोनों को स्टेज पे देखेंगे ओलंपिया के, और अभी रेमन को हम Arnold क्लासिक में भी देखेंगे। सो इस साल क्रिस बमस्टेड आपको क्या लगता है सिक्स टाइटल अपना गेन कर देंगे, रिटर्न करेंगे, या फिर रेमन अपना पहला टाइटल जीतेंगे? आपको क्या लगता है? डेफिनेटली आप comment सेक्शन में ज़रूर बताना।
दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले क्रिएटिन एग्जैक्टली क्यों और कैसे यूज़ करते हैं उसके बारे में बताना चाहता हूँ। दोस्तों first of all creatine ADP को एटीपी में कन्वर्ट करने के लिए यूज़ किया जाता है। एडीपी मतलब एडेनोसिन डाइफॉस्फेट, उसको एटीपी में कन्वर्ट करते हैं। और आप जब जिम जाते हो, आप जब वेट पुश करते हो, देन उस एक एक्स्ट्रा रेप के लिए या फिर एक्स्ट्रा दो के जी वेट के लिए वो आपको हेल्प करता है और इसीलिए एटीपी यूज़ किया जाता है। और जब क्रिएटिन आपके मसल्स में अच्छे तरीके से स्टोर होगा देन उसके रिजल्ट्स आपको 100% मिलेंगे। साइंस के अकॉर्डिंग दोस्तों ये रिसर्च करा गया है कि क्रिएटिन लेने से एक एक्सपीरियंस लिफ्टर में 8 टू 9% स्ट्रेंथ बढ़ी है और 14 टू 15% चेंज रिपीटेशंस में हुआ है, मतलब उतने ज़्यादा रिपीटेशंस करने के लिए उसकी ताकत बढ़ी है। और अपने बॉडी बिल्डर से भी सुना होगा कि क्रिएटिन लेने के बाद आपके मसल्स बहुत ज़्यादा फुलर लगते हैं। It's just because of intramuscular water retention. Creatine क्या करता है, आपके मसल्स में वाटर को पुल करता है, उसकी वजह से आपके मसल्स हमेशा फुलर लगते हैं। और दोस्तों बहुत ज़्यादा मिथ्स है कि क्रिएटिन को कैसे यूज़ करना चाहिए, ज़्यादा यूज़ करेंगे देन किडनी डैमेज होगी, बहुत सारे इश्यूज होंगे। And guys there are basically two ways to load creatine in your body. बहुत सारे लोग क्या करते हैं गाइज, फर्स्ट सेवन डेज के लिए क्रिएटिन बॉडी में लोड करते हैं या फिर फाइव डेज के लिए twenty to twenty five gram per day, और उसके बाद उनके बॉडी में क्रिएटिन अच्छे तरीके से सैचुरेट होता है, लोड होता है, और उसके बाद वो दिन का एक कांस्टेंट क्वांटिटी अमाउंट लेते हैं। और दूसरा वे ये है कि गाइस क्रिएटिन आप डेली कंसिस्टेंटली एक सेम अमाउंट में ले सकते हो। जैसे कि मैं पर्सनली दिन का चार ग्राम क्रिएटिन लेता हूँ, तो आप भी फाइव ग्राम तक क्रिएटिन ले सकते हो, या फिर आपको अगर लोड करना है फर्स्ट फाइव डेज में, देन आप अच्छे तरीके से लोड करके बॉडी में रिजर्वेशन बना सकते हो। सो गाइज यही था क्रिएटिन के बारे में, और इन सारे बेनिफिट्स को आपके बॉडी में एक्सपीरियंस करने के लिए ही TRANSFORMIUM NUTRITION ने अल्ट्रा क्रिएटिन ये प्रोडक्ट बनाया और ये मैंने ओवरऑल समरी आपको दी थी। तो अगर TRANSFORMIUM का क्रिएटिन आप यूज़ करोगे देन ये सारे बेनिफिट्स आपको डेफिनेटली मिलने वाले हैं। तो अगर आपको बाय करना देन कूपन कोड मेरा स्क्रीन पे, आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है उसके थ्रू ऑर्डर कर सकते हो। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं। So guys these are the major updates of today's video. I hope आपको अपडेट्स देके कुछ इन्फॉर्मेशन मिली होगी, कुछ एक्साइटमेंट बढ़ी होगी Arnold क्लासिक की। और आप लोग मुझसे क्या एक्सपेक्ट करते हो यूट्यूब वीडियोस में, आप डेफिनेटली comment सेक्शन में मुझे बताना, सजेस्ट कर सकते हो कौन सी भी चीज़ हो। और गाइज प्रोडक्ट आप वेबसाइट पे जाके ज़रूर चेक कर देना। So guys thank you so much for watching it, see you soon, love you all and stay tuned for the next.